आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये क्या है भाई? ये एलियन है, क्या है? और वैसे तो ये ओरिजिनल तस्वीर नहीं, ओरिजिनल तस्वीर तो कुछ और ही है। तो यहाँ पे पेरू के लोग डर गए हैं। पेरू के लोगों ने बोला है कि हमने एलियन देखा, और आपको बता दूं कि इस एलियन ने किडनैप किया है। बिल्कुल सही आप समझ रहे हैं, एलियन ने किडनैप किया है लोगों को। एक 16 साल की लड़की को किडनैप किया, उसके यहां पे कट मार दिया। बताया जा रहा है कि इनका मास्क बड़ा है, सर बड़ा है, पंजे हैं और आंखें जो हैं वो एकदम येलोइश हैं। एक आदमी को भी घायल किया। ये जुलाई में शुरू हुआ था पूरा एलियन का आतंक। और ये उड़ते हैं, इनके ऊपर गोली चलाई जाती है, गोली डॉज, ये उड़ रहे हैं। अब देखिए सबके सब डरे हुए हैं यहां पे भयानक तरीके से। तो क्या सच्चाई हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले भाई हमारी सबसे बड़ी सेल जो है वो शुरू हो गई है, फ्रीडम सेल। और ये फ्रीडम कूपन कोड आप यूज करिए, 30% आपको ऑफ मिलेगा। सारे Courses पे ऑफ है, कल रात 12 बजे तक ही सेल है। और हमारा जो शानदार स्ट्रेस एडिक्शन और टाइम मैनेजमेंट, ये तीन जो course है जबरदस्त, इन तीनों का कॉम्बो हमने किया हुआ है। ये हम पे मैंने बहुत कुछ बताया कि कैसे आप अपने स्ट्रेस, टाइम और एडिक्शन उन सबको मैनेज कर सकते हैं। चलो तो पेरू की अगर बात करते हैं तो ये आपको दिख रहा है पेरू, साउथ अमेरिका में, इसकी कैपिटल है लीमा। पेरू के बारे में कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं, बता देता हूं मैं आपको। ये आपका, ये देखिए अमेज़न फॉरेस्ट, अमेज़न के जंगल जो है ना, पूरा पेरू जो है, पूरा तो नहीं लेकिन काफी हद तक इधर साइड आपको अमेज़न के जंगल मिलेंगे, क्योंकि आधा जो पूरा साउथ अमेरिका वो तो अमेज़न के जंगल जो है वो कवर करता है। अमेज़न का जंगल आप समझिए इसको लंग्स ऑफ द अर्थ भी बोला जाता है, धरती का फेफड़ा। अभी अमेज़न जंगल में जब आग लगी थी ब्राजील में, बहुत इंपॉर्टेंट, काफी जो मेजोरिटी अमेज़न जंगल वो ब्राजील में आपको मिलेगा। तो ब्राजील के जब जेयर बोल्सोनारो आए थे तो जब अमेज़न जंगल को काटना शुरू कर दिया उन्होंने, तो उसके बाद फिर यहाँ पे आग वाग भी लग गई थी, तो काफी वन्य जीव जो है वो मारे गए थे, तो बड़ा ही खतरनाक सा माहौल था यहाँ पे। तो अभी पूरा साउथ अमेरिका, आप देखिए साउथ अमेरिका की अगर बात करते हैं, थोड़ा इतिहास में आपको बताता हूं जिसके बारे में आपको पता चलेगा। और एलियन से नाता इनका बहुत पहले है। ऐसा बोला जाता है कि देखिए <laughs> एंशिएंट एलियन एक प्रोग्राम आता था History चैनल पे, सबसे वाहियात प्रोग्राम जो मैंने देखा, लेकिन मजा बहुत आता था उसमें। हर चीज को, मतलब कोई अगर काम करने आ रहा है तो वो भी एलियन है, आपके घर पे आपके पिताजी एलियन है, आपकी मम्मी, आपकी वाइफ एलियन, आपका बच्चा एलियन, सबको एलियन बना देते थे वो लोग, ठीक है। तो अब होता क्या है कि साउथ अमेरिका में बहुत सारी ऐसी चीजें बनाई गई हैं जिससे ये जो ये बोला जाता है कि एलियंस ने बनाई है, भगवान एलियंस ही है, वो आए, उन्होंने ज्ञान दिया और यहां पे बनाई गई। तो पेरू में आपको पता है, पेरू में सेवन वंडर्स, माचू पिचू, ये जो शहर है 8000 फीट की ऊंचाई पे जो बसा है शहर, ये सेवन वंडर्स में आता है। अगर आप पेरू जा रहे हैं, पेरू की कैपिटल लिमा, और अगर आप माचू पिचू नहीं जा रहे हैं, बेकार है, आपको माचू पिचू जाना ही जाना है। सेक्रेड वैली है यहां पे। अच्छा, इतना ऊपर शहर बसाया कैसे गया कोई नहीं जानता। इतना शानदार शहर, वो इतना जबरदस्त, आज भी आप पूरी ऊंचाई पे पहुंच ही नहीं सकते, है ना।
तो ये हिसाब किताब है। और पेरू के बारे में अगर कुछ फैक्ट्स की बात करें तो इक्वाडर इधर ये आपको मिलेगा, कोलंबिया ये इधर, गयाना मतलब ये पूरा, तो ये ब्राजील, तो ये इन शहरों से बोलीविया हो गया, चिली हो गया। यहाँ पे वैसे आपको बता दो साउथ अमेरिका में ज्यादा देश नहीं है, तो आप आसानी से इसको याद भी कर सकते हैं। पूरे साउथ अमेरिका में फुटबॉल का जोर रहा है। पेरू के लोगों के बारे में बोला जाता है कि इमोशनल बहुत होते हैं, ये बहुत ज्यादा इमोशनल होते हैं। मोटापे में भी पेरू नंबर वन पे है। पेरू में तीन हजार तरीके की पोटैटो जो है, आलू जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत आलू पाए जाते हैं। गोल्ड में भी पेरू बहुत आगे है, गोल्ड माइनिंग में भी, माइनिंग एक्टिविटी यहां बहुत होती है और बहुत खजाना मिलता है पेरू में। तो गोल्ड माइनिंग में भी आपको बता दूं छठे नंबर पे है पेरू का जो सोना है ना, वर्ल्ड क्लास है, इसको याद रखिएगा गोल्ड माइनिंग को, ठीक है, लेक्चर में आगे काम आएगा। तो ये जो पेरू है इसमें बहुत सारे खाने में भी पेरू आगे है। टॉप थ्री देशों में अगर बात करेंगे ना तो उसमें पेरू, यहां पे खाना बहुत बढ़िया मिलता है, बहुत स्वादिष्ट, वेज नॉन वेज, वो क्या एक किच्ची कुछ करके ऐसे डिश है, है ना, उसमें कच्ची मछली प्याज व्याज डाला जाता है। खैर मैं तो वेजिटेरियन हूं, वेजिटेरियन के लिए भी यहाँ पे बहुत बढ़िया। आम की वैरायटी भी पेरू में बहुत ही बढ़िया मिलती है। अच्छा, यहाँ पे तीन भाषाएं बोली जाती हैं, अमायरा, स्पेनिश और क्वेचा। स्पेनिश क्यों बोली जाती है मैं आपको बता देता हूं। पूरे साउथ अमेरिका में इंडिजीनियस ट्राइब थी, मायन सभ्यता, यहाँ पे अमेरिकन सिविलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट। यहां पूरा एस्टेक एम्पायर था। आज जो आपको मेक्सिको दिख रहा है ना, ये पूरा एस्टेक एम्पायर था, ठीक है। ये वाला जो एरिया है यहां पे भी इंका सिविलाइजेशन थी, मायन सभ्यता थी। फिर आता है स्पेन। स्पेन आया, हर्नांडेस कॉर्टेस ने तबाह कर दिया एस्टेक एम्पायर को, यहां पे स्पेन का कब्जा हो गया। इसीलिए साउथ अमेरिका के बहुत सारे, पेरू में भी स्पेन का कब्जा हुआ। 1532 के दौरान स्पेन ने हमला किया, स्पेन पूरा अंदर तक जाता गया। इसीलिए यहां पे आज 90 परसेंट लोग क्रिश्चियंस हैं, लेकिन हर धर्म के लोग रहते हैं और यहां पे बहुत ही अमन चैन से लोग रहते हैं, ठीक है। क्रिश्चियंस है यहाँ पे और स्पेनिश जो है वो बोली जाती है क्योंकि स्पेन काफी समय तक रहा। 1821 में, 1821 में पेरू ने अपनी आजादी ली। अभी यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, हालांकि एक ही पार्टी चलती है यहाँ पे, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, लेकिन पेरू के लोग आमतौर पे बहुत खुश रहते हैं। फुटबॉल जो है यहाँ पे बढ़िया है, बहुत अच्छे से खेला जाता है यहाँ पे। और क्या मैं आपको बताऊं फैक्ट्स के बारे में, घूमने फिरने में भी पेरू एक बहुत ही सस्ती कंट्री है, बहुत ही सस्ता देश है, ठीक है। पेरू आप आसानी से घूम सकते हैं, परचेजिंग पावर पेरिटी जो है पेरू में ज्यादा है। और जैसा कि हमने बताया seven wonders of the earth है ही है। बारिश काफी ज्यादा होती है, कोस्टल एरिया है, जंगल बहुत ज्यादा है, है ना। तो यही सारी चीजें हैं, बाकी तो कुछ अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, बट बढ़िया है। साउथ अमेरिका के इंपॉर्टेंट शहर है, ठीक है, एकदम। एंडिस, हाँ एंडिस श्रृंखला, ये जो पर्वत श्रृंखला है ना, यहाँ पेरू में आपको मिलेगी। पहाड़ है, पूरे साउथ अमेरिका में ही पहाड़ है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब है। तो अब हुआ क्या है, सात फुट लंबा एलियंस जो है वो आल्टो नैने में मिला है। अच्छा, आल्टो नैने की बात करें, पेरू में अर्बनाइजेशन 80% जनता जो है वो शहरों में रहती है, 20% गांव में रहती है। लिटरेसी रेट पेरू का बहुत ज्यादा है, 95%, पचानवे परसेंट लोग यहाँ पे लिटरेट है, पढ़ाई लिखाई बहुत यहाँ पे तवज्जो दी जाती है। लेकिन स्टिल हम देखते हैं कि आल्टो नैने में यहाँ पे जो लोकल्स है वो बता रहे हैं, 3000 लोग यहाँ पे रहते हैं और ये पूरा अमेज़न बेसिन में आता है, नॉर्दर्न अमेज़न बेसिन में आता है। बोलते हैं कि भाई हमने देखा कि जो एलियन है वो तैर रहा है, पीछे उसके जेट लगा हुआ है और वो ऐसे जा रहा है, गोली चला रहा है, गोली से कोई असर नहीं, हमारे लोगों को किडनैप कर लिया है। एलियन ने ऐसा डार्क कलर्ड है और हुड है उसके पास, बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इसको आपको याद है मुंह नुचवा, मुंह नुचवा याद है? पहले एक बहुत चला था कि भैया मुंह नुचवा आया है, ऐसे ही र्यूमर्स फैलती हैं दोस्तों, ठीक है। लोग र्यूमर्स फैलाते हैं, उनको मजा भी बहुत आती है। एक र्यूमर चली थी कि पत्थर का बन गया, बहुत सारी ऐसी र्यूमर्स हैं कि मुंह नुचवा आता है दिल्ली में, मुंह नुचवा, मंकी मैन की र्यूमर्स थी, ठीक है। तो फेस पीलर्स, ऐसे इनको फेस पीलर्स कि भैया देख लोगे तो हम मुंह नोच के चला जाएगा। लेकिन दोस्तों ये आपको बता दूं कि ये सब कुछ, सब कुछ डराने के लिए है। मैंने आपको क्या बताया कि पेरू में गोल्ड माइनिंग बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। ऐसे ही लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है। इलीगल गोल्ड माइनिंग यहां पे हुई है, बताया पुलिस ने इनको धर दबोचा है। और पुलिस ने क्या किया है कि अगल बगल जैसे कोलंबिया है, ब्राजील है, वहां पे बहुत बड़े बड़े कार्टल्स हैं, नार्कोस अभी तक आपने देख ही लिया होगा। तो वो कार्टल्स जो है भाई, ये पूरा एक बहुत बड़ा, वहां से इनको भगा दिया गया तो पेरू के जंगलों में आ गए। अब इन्होंने state of the art technology का यूज किया, इन्होंने थ्रस्टर्स लगाए, इन्होंने मास्क बनाया। अब इन्होंने लोगों को टेरराइज किया, इन्होंने किडनैप तक किया ताकि लोग डरे और लोग अपने घर में रहे, बाहर ना निकले, और ये अपना गोल्ड जो है वो माइन करते रहे। तो एक तरीके से सोची समझी स्ट्रैटेजी थी, है ना, ताकि लोगों को डराया जा सके, लोगों को घर में रखा जा सके। और ऐसा एलियन वेलियन की यहां पे कोई भी बात नहीं है, पुलिस ने साफ कर दिया है। मैं भी आपसे बोलूंगा कि देखिए ऐसी र्यूमर से बचें, भूत दिख गया, ये दिख गया, ये सब देखिए आप समझिए, साइंटिफिक टेम्परामेंट जो है वो थोड़ा सा आप बनाइए। साइंटिफिक टेम्परामेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना ऐसे आपके बहुत लोग जो हैं वो बेवकूफ बना के फायदा उठा सकते हैं, जैसे इन लोगों ने उठाया, ठीक है। लोगों ने खूब एकदम यहाँ पे मस्त, यहाँ पे लोग जो है वो डर के मारे घर से बाहर ही नहीं निकले कि भाई ये क्या है, बाप रे ये कैसा क्रीचर है, हमने तो ऐसा क्रीचर ही नहीं देखा। तो ये छोटा सा लेक्चर था, मैंने सोचा पेरू के बारे में भी आपको बता दूंगा। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें, फ्रीडम कूपन कोड यूज करें, सारे Courses पर 30% ऑफ है। Thank you so much.